जिस दोरे हथाकांड की तफ्तीश पुलिस कर रही थी, उस तफ्तीश के दूसरे आउपी जाबिद को पुलिस ने आज ग्रिफतार किया है और ग्रिफतार करने के बाद उसे पूफ ताच की गई है पूफ ताच में जो कुछ भी उसने बताया है, जो सीक्वेंस ओफ इवेंट्स बताया है, उसके बारे मैं मैं आपनों को सिंशेप में अवगर तेराना चाहता हूँ, उसका ये कहना है कि दोनों भाई एक बारबर शॉप पे वहीं काम करते थे, जो पीडिद परिवार के घर क बिल्कुल सामने है, वहाँ गरीब चार पास साहों से काम करते थे और जो भाई था, उसका साजिद, उसका पीडिद परिवार से वाक्वित भी थी, उसके यहाँ उनका आना जाना भी था, घटना के दिन की बाद उसने बताई है कि वो लोग जैसे रूटीन में हर दिन, वो काम नॉर्मल तरीके से शुरू किया, उसने करी लोगी शेविंग भी की, बाल भी काटे, दस साहे दस के आसपास जो साजिद था, उसने कहा कि उसे कुछ दिक्कत आ ली है, वो किसी डॉक्टर कहा जाने की बात करके गया, और खरीब एक डेड़ के आसपास वापस आया, वा और उसके पिताजी ने उसको पीर और यहां जो छोटे सरकार और बड़े सरकार हैं, वहाँ भी उसको काफी ले आगर के उसको दिखाया, इन फैक्ट, दस साल की उमर में जब वो काफी बिमार पड़ गया था, और उसको ठीक नहीं हो राता, तो उसके पिताजी ने वहाँ जोपरी डाल ली थी, बड़े सरकार में, और बज्चे को लेकर के माँ काफी समय तक रहे थी, उसको ठीक करने के लिए, किस तरह की बिमारी थी, इसके बारे में भी हम लोग जाच परताल कर रहे हैं, लेकिन ये अवश बताया गया है, कि वह जब उसको इस तरह की दिक्कत काली थी, तो वह काफी अग्रेसिव हो जाता था, और उसमें वह किसी के नियंत्रण में नहीं रहता था, तो ऐसा प्रतीत होता है, कि वह और इस इमोचनल अफिवल के टाइम पे उसने ये भी बताया है, कि उसके भाई ने कि एक दो बार उसने अपने आपको डामेज कहने क भी कोशिश की, एक बार उसने चुभे माने की दबा भी खाली थी, जिसका आलापुर में एक डॉक्टर साब कहां इलाज भी हुआ था, और अक्सर वो इस तरीके से थोड़ा वाइलेंट हो जाता था, और घरवानों के इंवर्ण में नहीं आता था, उस दिन जो घटना करम था, उसके हिसाब से डेड़ वजे के आसपास उसने कहा कि मेरी तबित खराब लग रही है, और मेरा मन नहीं लग रहा है, तो फिर ये दोनों वापस सखानू चले गए, और थोड़े देर के बाद ही उसके भाई ने कहा कि तुमाई तबित खराब नहीं लग रही तो आज ह कि इसकी तबित खराब थी और इसने कहा कि मैं मुझे फून की उल्टी सी होने जैसा लग रहा है और मैं कहीं जा रहा हूं, इस बात की पुष्टी भी हुई है गवा के बियान से, शाम को करीब पास साड़े आद पाच के आसपास ये थोड़े देर के बाहर गया साजित, ज हम लोगों ने उस वक्ति को आइडेंटिफाई कर लिया है, जिसके हां से वह चाकु खरीदा गया था, उससे भी पूस्ता शोड़ी है, आने के बाद फिर घटना के समय दोनों इसने जब पूछा कि भई तुमने ये चाकु क्यों खरीदा है, तो इसने कहा कि मैं रमदान के घर के अंधर चला गया, और जाकरके उसने वहाँ घटना करम को अंजाम दिया, जब इसने देखा कि वो नीचे सी देखा कि वो खून से सने कपों में वहाँ च्रक पे दिखाई ही पड़ा, तो ये खबर आ गया, वो नीचे आए और दोनों भाई वहाँ से भागने का प्रि गया था फिर थोड़ी दरके बाद पुलिस को जब सूचना मिली कि ब्लड स्टेंट कपड़ों में एक विक्ती शेक उपड के जंगलों के आसपास दिखाई पड़ा है तो पुलिस ने महां घेराबंदी की और घेराबंदी में जब वो परादी ने भागने का प्रयास किया प जिसके बारे में मैं आपको अगत कराना चाहता था जो अभी पकड़ा गया है उसके सभी और पूफटास की जा रही ही गयराई से और उसके जबाल जो भी अन्य फैक्ट्स बताये गए हैं वो विविचना का पार्ट है जिटके बारे में हम लोग अलग से तफ्तीश कर रहे जाविद का ये कहना है देखिए हमारे पास अभी मुल्यम का वर्जन है जिसकी अभी क्रॉस चेक्ट्न बाकी है उसका कहना है कि साजिद अकेला गया था मैं नीचे ख़डा था आसपास के जो कुछ लोग है जिनसे पूस्ता चीए उनका भी ये कहना है कि जाविद वहां द आया है एक बात तो ये निकल के आ रही है कि वह मांसी क्रूप से थोगा परिशान था अग्रेसिव नेचर का था वालेंट था और ये भी बात समझ में आई है कि शादी भी उसकी बहुत दिक्कत में थी चुकि शादी उसकी अभी से तीन-चार साथ पहले हुई थी और कई क कोशिशों के बावजूद भी उसकी वाइफ को बच्चा नहीं हो पा रहा था एक तो इस टिल-बॉर्ण बेबी हो गया था और दो-तीन बच्चे उसके पेट में खराब हो गयते ये एक बात ने कर आई है और उसकी वैसे बहुत मांसी क्रूप से वह परिशान भी रहता था इस लाइन पे भी हम लोग अपनी चार्श परताल कर रहा है और उनको जो भी उसमें सबस्टाशिल फैक्ट निकल गया है वो इन्वेस्टिगेशन का पार्ट रहा है चुकि इनके हाँ वाक्षियत थी ऐसा लगता है उसका प्रॉक्सिमिटी थी और आना जाना भी था उनके दो बच्चे भी थे अब इस सारे बिंदों पर हम लोग अपनी जाश परताल कर रहे हैं और यह सारी बात हैं इन्वेस्टिगेशन का पार्ट हैं अभी कुछ और चीज़ें की जानकारी मिलने की संभावना है जिसमें हम अपनी अग्रिम कारवाई को साजित को बगाने में जाविद नहीं मुद अब जब उच्छुरी लेकर आया था तो उसने मुझे नहीं बताया कि वो हत्या करने जा रहा है लेकिन उसके वालेंट नेशर के बारे में उसको पता था और यह भी पता था कि जब गड़ना करने ऊपर गया जब नीचे लौड काया तो गड़ना करे आया था और दोनों सा जावेद जब फागा है और जब उसके विशह में अभी उसने कुछ नहीं बताया है फूर्ट आचवी जाई है और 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 तत्थों का पता रहा है बाएघर जब भागा है और जब उससे बरे डिलिश ने किरफ्टार किया उसने अपना एक वीडियो वाले लिच्छिया उन वह वहां पर गया नहीं वह डर से भागया लोगों लोगों से खूर किया कि तुम्हारे भाई ने सब्सक्राइब कर रहे हैं और आज उसने बरेली जनपद में एक तरीके से अपने आपको आत्म समर्पित किया है यह बात भी सही है वहां से कुलिस उसको लाकर के पूश्टाश कर रही थी घटना के बारे में उसने जो कुछ भी बताया वो उसमें शामिल था या नहीं था यह उसका वर्जन है और जो कुछ भी हमारे पास फैक्स हा रहे हैं हम उनकी जाच परता है अगर है तो उन सारे कॉंट्राडिक्शन की जाच की जाएगी संगीता से भी बात की जाएगी आज उनके घर के लोगों से भी डिटेल में हम वो की वारता हुई है और सारे फैक्स इकठा किया जा रहे हैं वीवेचना अभी पूरी तरस ओपन है तो अभी इसमें जितने भी एक्स हाँ जाएं सब उनकिया रहा है